Hello guys, welcome back to my YouTube channel Medical Field Guidance. Guys, AIIMS paramedical 2020 की जो फ़र्स्ट राउंड काउंसलिंग थी उसका रिज़ल्ट आ गया है कि किसको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है और किसको अलॉट नहीं हुआ फ़र्स्ट काउंसलिंग में। तो गाइज़ आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर उसको चेकआउट कीजिए कि आपका नाम उस लिस्ट में आया है या नहीं। मैं भी आप लोगों को दिखा देती हूँ, वैसे ही लेट हो गया है, आपको पता चल ही गया होगा, लेकिन उस लिस्ट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनके बारे में आपको थोड़ा पता होना चाहिए और हम ये भी लास्ट में डिस्कस करेंगे कि सेकंड लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी। तो गाइस देखो, मैंने एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट से ये जो लिस्ट है जिसमें आपकी फ़र्स्ट राउंड काउंसलिंग का रिज़ल्ट आया है, ये डाउनलोड की है। और आप देख सकते हैं कि इस लिस्ट में जो भी नाम है उनको उनके अकॉर्डिंग, उनके डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग कॉलेज अलॉट करे गए हैं। उनमें डिटेल में उनके बारे में दिया गया है कि उनको कौन सा डिपार्टमेंट अलॉट हुआ है पैरामेडिकल में। तो गाइस अगर आप फर्स्ट ईयर देखेंगे तो आपको ये भी दिख जाएगा कि ओबीसी को कितनी रैंक पे, एससी को कितनी रैंक पे मिला है, ठीक है। उसके बाद ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं। इन इंस्ट्रक्शन में मैं आपको दिखा देती हूँ, जैसे कि आपको ओबीसी रैंक 355 तक कॉलेज मिला है, यूआर है उनको 187 तक मिला है, ईडब्ल्यूएस को 289 तक मिला है। तो ऐसे आप ये देख सकते हो कि ओबीसी पीडब्ल्यूबीडी को कॉलेज नहीं मिला है अभी। सो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन में भी कुछ इन्फॉर्मेशन हैं, जैसे कि the list include all candidates who eligible for first round online seat allocation. जो फर्स्ट राउंड सीट एलोकेशन में एलिजिबल हुए हैं उन्हीं कैंडिडेट्स का इसमें नाम है। दूसरा इसमें जैसे ये गिवन है, ये पॉइंट जो है वो गिवन है कि जिसने ओबीसी का जो था या एससी का जो सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया या फिर वो वेरीफाई नहीं हुआ है तो उसे जनरल कैटेगरी में कंसिडर किया जाएगा। तीसरा जो पॉइंट है तीसरा जो पॉइंट है उसमें लिखा है कि जो सेकेंड राउंड है उसमें वही लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट किया हो, ठीक है। और जिसने फर्स्ट राउंड में जो एलिजिबल था और नहीं किया पार्टिसिपेट वो सीधा अब मॉक राउंड में कर सकते हैं, सेकंड काउंसलिंग में वो अप्लाई नहीं कर सकते। अब जो आपका फोर्थ पॉइंट है उसमें लिखा था कि जो बच्चे जिनको फर्स्ट राउंड में फर्स्ट काउंसलिंग में कॉलेज नहीं मिला, जिन्होंने चॉइस फिलिंग की थी, उनको कोई चॉइस फिलिंग नहीं करनी है। अब उनको जो उनकी चॉइस फिलिंग हो गई है, ठीक है, जैसे कि उन्होंने फर्स्ट जो चॉइस भरी होगी उनके अकॉर्डिंग तो उसको कॉलेज मिला नहीं होगा, तो उनकी जो सेकंड चॉइस थी वो फर्स्ट हो गई है, ठीक है। अब उनको चॉइस फिलिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। जिनको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो गई है उनको क्या करना है, उनके पास दो रास्ते हैं, या तो वो सेकंड राउंड में दोबारा पार्टिसिपेट करें और उनको अगर अपनी मनपसंद कॉलेज नहीं मिला है तो फिर वो सेकंड राउंड में जा सकते हैं, ठीक है। दूसरा उनके पास है कि वो सीट को एक्सेप्ट कर ले, ठीक है। तो अब इनको डिटेल में देखेंगे कि ऑप्शन वन करना है तो क्या करें वो आगे चल के, और ऑप्शन सेकंड करना है तो उनको क्या करना है, ठीक है, ये डिटेल में देखेंगे। और जो फर्स्ट ऑप्शन को कैरी करता है, यानी कि कोई आगे काउंसलिंग नहीं करवाता है, सेकंड काउंसलिंग वो एक्सेप्ट कर लेता है जो उसको सीट मिली है, तो उसे क्या करना है।
भी एम्स उसे अलॉट हुआ है, उनको गिवन टाइम में जो भी पाँच नवंबर दिया गया है, उसमें आपको डीडी के साथ जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उसके साथ जहां आपकी अलॉटमेंट हुई है, वो चाहे वो कोई भी एम्स हो, वहाँ जाके रजिस्टर करवाना है, ठीक है। और अगर आप सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आपको कोई चॉइस फिलिंग नहीं करनी है, वो आप डायरेक्ट फिर वहाँ पे प्रमोट हो जाओगे, ठीक है, सेकंड काउंसलिंग के लिए। तो गाइज़ ये तो था आपकी काउंसलिंग वालों के लिए कि काउंसलिंग वालों को क्या करना है, अगर उनको सेकंड राउंड में जाना है तो क्या करना है और अगर नहीं जाना तो क्या करना है। अभी हम बात करते हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ और जो सीट्स रहती हैं उनका क्या है। तो गाइज़ अभी भी बहुत सारी सीट्स रहती हैं, लाइक अगर मैं एग्जांपल बताऊं तो ओबीसी की आपकी टोटल जो पैरामेडिकल सीट्स हैं एम्स में वो 40 सीट्स थी और अभी फर्स्ट राउंड में आपकी सिर्फ और सिर्फ 28 सीट फिल हुई हैं, यानी कि 12 सीट्स हैं जो रहती हैं अनफिल हैं। तो आपकी एक सेकंड लिस्ट आएगी अभी, उसमें आपके नाम होंगे दोबारा से जिन बच्चों का फर्स्ट लिस्ट में नाम था और नहीं हुआ सिलेक्शन, और दूसरा उन बच्चों के भी नाम होंगे जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं था और जो एलिजिबल हैं, ठीक है। सो से एक सेकेंड लिस्ट और आएगी, आप वेट कीजिए, ये बहुत अच्छी बात है। और गाइज़ अगर ये सेकंड काउंसलिंग में भी फिल नहीं होती है तो एक मॉक राउंड होगा जिसमें कि आपको सारी सीट्स निकाली जाएंगी जो भी रहती हैं, और जो भी कैटेगरी वाइज सीट थी उनको सभी को एक माना जाएगा, ठीक है। उसमें मॉक राउंड में कोई कैटेगरी नहीं होगी, जिसके मार्क्स ज़्यादा होंगे उनको सीट दे दी जाएगी, ठीक है। गाइज़ ऐसा ही प्रोसीजर आपका AIIMS BSC nursing में भी फॉलो होगा। तो गाइज़ ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, ताकि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। तो गाइज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए एंड thanks for watching.